सुटेबल वाडेल त्या पद्ध दिने वाक्या गया एकाज एंट कोड़ू ना पण गेतु है सामनेला सुरुवात हो दे नाने फिकेचा कोल जाला कौटर फाइनल चा सामना है आजा काणास तो संगो उशिराले जा काणास तो वच स्पर देला थोड़ा उशिर जाला आणि त्यान अंतर मदे थोड़ा सा अबला वेल गेला होता त्याच्या मुले कौटर फाइनल चा सामना अपलेला दोन चटकांचा ख़़वावा लागतु है पड़ हर्कत नाई है मी दोनी संगाना मनपूराग धन्यवाद देतो कि तनी कमेटेला या टिकानी सहकारे केला आणि शकाली सामना भावा अशी अहे कपेक्षा होती अपलेला कि हा सामना दोन चटकांचा ख़़वता है उशक्तो करन या सरकम्टेंस मदे या दोन सीच्वे या संपुनस पर्दे मदे आपना पाहिला असेल आधिते घिजम ने अफला तून गोलंदा जी केलेलिया है किमब हुना आज बॉलर मोणूंजी कमिट्मेंट अपले संगा साथी तैने राखलेलिया है अमरुच्पोर्ट सासोने संगा साथी ती किमब हुना एक वर्चसमा अगा जाओनारी है और सलामीची जोडी मैदानमदे अपलेला पाहला में चे सूरज अनि सुनील इस जोडी मैदानमदे रिविव नसेल अ कमिटी चा वतीने निर्णे तैने तलेला है या समने मदे रिविव नसेल कोणा लही रिविव नाई है तैने जो पंचांचा निरिने असेल तोच अन्तीम निरिने असेल श्यवेट चे सर्व अधिकार है कमिटी कडे असनारा है कमिटी कडे राखे वासनारा है वड़िया मईदाना कडे सामने दिल पहिले चेंडुला सुर्वात होते अधित्य गीजम राइटम ओर तो विकेट गुलंदाजी करने साड़ी सज्ज होतो है जरूर चेंडु जातो है तो सरो थर्ड मान सीमारे शेच अबाहेर पंचांचा इशार आया तो है नोबो चावकार चावकार चाहिशार आया तो है अधित्य मैदा नमदे आकोल जाते करना सूरज ने अशा पद्द दिने पहले समने दुसरा समने भरपूर सारे दावाल उटले होते है अधित्य तोथ सूरज मैदा नमदे आक्रमक फलंदाजी याही वेलेला करतु है अधित्य गिजम चाहा चंडु मत्र आपन पातो है खाली रातो है जुना चंडु असला कानारे चंडु दिस्रनार नही याची गवाई दोनी संगाने मगाता घयाची याहे अधित्य चंडु खाली राएला जो अरताताच सूरच्चा बाट्चा पट्टे दे अतना ही यावल्चा हाही चंडु अपन पातो है निर्धाव चंडु जातो है लागो पात दोन चंडु निर्धाव जाना दोन चंडु चंडु तुम्हाला खेलाला मिलना रहा त्या वड़ेला यू अल्वेस तिंक अबाउट डैट की केवल तीन कीमा चार चंडु तुम्छा वाट्याला आशे याना रहा जाचा ओर्धी तुम्हें मोटे फटके मारू शकता पन निर्धाव चंडु प्रेशर व पर्टिकुलर जोन मदे केटाना अधित्यने सुध्धा अपला लाइन अनि लेंध मदे थोड़ा यू शिकाओ इना बदल केलेला पाला मिलाला थोड़ा मिडल लेक्स्टंपोर्धी गोलंदाजी करनेचा प्रयातना केला जला बाच्मन पसं थोड़ा दूर जाउन कशा पर प्रिकेट श्परदाज जाचा पन याची देही याची डूला अनुभोग जेतोय आनंद लूटतोय आणि किम्बहुना क्रिकेट स्पर्दा चांगली होने साथी इतिल प्रत्तेक क्रिकेट पड़ू कि मा प्रत्तेक अर्थातास आपन पाथुए अमचा संगटनेचे सदस्य सगले आती शे महत्व पूर्ण अशा पत्ततीची कामगीरी करताना पाला मिलालेत दोन दिसामदे उद्या सपर्दे चांगली होने इस पर्दे चांगली होने सरवाना आटकाने क्रिकेट सर्वाना सेधिया सब्सक्राइब परफोर्मस तो एक रेन त्याचा गोड़ून ब्रयात सारे आपेक्षा त्याचा संग सहकरे नास्तिल आपेक्षाला साजेशी कामगेरी करतो है करन फलंदा जाला त्रिफळाची चुरूपात बात करतो है परफोर्मस तो एक पलंदास दिस्तोय माइदान बधे मला परन अब आग्षाब प्लंदास तो आपेक्षाह जाला जाब यला गोलंदाजी आपेक्षाब याला पाली रुषब ट्रूड़ू याचा बदल ब्रयात्स बढ़ेला अनि चांगले गुष्टी में बुल्लो है आज ही अपन पातो है आउट आप दो आपस्टम जोरा टाकाईचा खोला टाकाईचा यॉर्करवन टाकाईचा अणि समुर्चा फलंदाजाला रूम देयाच अशा प्रकर्ची गुलंदाजी नवीन फलंदाज सत्यम मैदाना मदे आए शत्यमला अपले संगासाटी पुडचा चार चंडुन मदे धावा बनवा व्याच लागतील अब ललंदाजी पोवन कोंडाजी मैदाना मदे खरिटाना अपलेला पाला मळाला मीडविकेटला शेदर रख्षक जो पर इंचेंडु फील्ड करेल तो पर इंद केवल एकस दा होना रहे आणी फलंदाज बाद होन परतना रहे पावलन मदे आण किन एक फलंदाज बाद जाले रीजियो मास पाटून टेवाद इकटे स्क्वेर लेगला एकेरी धाव अपलेला पाला मळाले आणी दाव फलंदाज बाद शुद्दा जालेला पाला मलाले तचमोले धाव संख्या अपन पातो है अकरा धावा दाव फलंदाज लगले चामा संख मैदाना मदे जो अध्या परेंता प्रिशर तेननी गेतला की मैदानामा दे है सासावने संख त्या पधतिने उत्तर देतो है या प्रश्नाची उत्तर आपन समोर समर पावुशक्ता मित्रा नो जी काई हुद आपले डोला समोर होतो है कि मा थाच वळलेला अपन ती शनचीतरे घर बसले सुद्दा चिन्डू दोनशटकां सा खेभ धावा दावल का ओरोधी आणि जिंक चेतinky अवशकता आप premier 2 संगला बारा धाव इंची अवशकता आप ले आप लेल ला क॥ाया पाहल पाहला मेदानねो अपन ट्यान अंतर मातर आधित दिया सेल के वा रूशो बासी ले दोनी गोलन दाजाने अपले नावाला साजिश्ची काम किरें केली मी सासरोने संगला सुद्धा सेम विननती करें कि अपले सलामीची जुडी मैदानाद पाटवाई चिया है प्लस दोन फलनदाज एक्स्ट्रा आपन मैदानाद पाटवाई चिया है बारा चुन्डू मदे यसींजी बारा धावाँची गरे जै समीकरन सोपक ये उघड है आता आपन संगुष चकत नाई है आणी सासरोने संगला मी परत एकदा विनननती करतु है कि दोन एक्स्ट्रा फलनदाज आपन मैदानाद पाटवाई चे ये अर्तात अस नोन आपनी गयाए चे आहे करन तुमालाज फलनदाजी कराचे है तर आपलेला माईती आहे पन ट्याच वळेला बारा चुन्डू मदे बारा धावाँची गरे जासताना विशेश यावलेला लक्ष हसेल त्या अर्तात चाल्माला संगाचा पहलेला गोलनदाज अकड़े जो गोलनदाज जर प्रभावी टरला तर हा समना जलापन रफ एंटफ वशा प्रकारचा संगर्श मंटो तो पाहाला मेलो शोपतो ओवर टू यासीनजी मर्चंट अबन पहातोई सुर्य मावलतीला गेलेला है आणि आता मात रहीते हलु अधाराचा सामराज अप्याला इते पाहला मिलते हैं आणि सर्वा क्रिकेट रसीक मावाब क्रिकेट प्रेक्षक अवन पहातोई अजुनी ही हा सामना अगदी उतकंटेने पहाता है उर्जीत अवसा मदे आहेत आपल नोकरी असेल व्योसा असेल आपल शर्वा व्यक्तिगत काम बाजुला सारुन क्रिकेट वरती असनार प्रेम तेनसा ही थे दिसुनी है ते चलिए दोस्तों फिर से एक बार मैदान मिजदे है जहाँ पे राजेश और दर्शन नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर राजेश मोहते और दाउद स्ट्राइकिंग एंड पर जितने के लिए बारा गेंदे और बारा रनों की जरुरत पहला ओवर लेकि आया है परेश परेश कोड़ी अनोखा अन्दाज अनोखी स्टाइल फॉलो तरो और उसे के साथ देखिए जी हाँ ये लिजिए अंधेरे का फाइदा यहाँ पे मिलता हुआ बल्ले बाजी करने वाले टीम अमरू स्पोर्ट्स सासावने को ये पहला चौका बाई के रूप में मुफ के यहाँ पे चार रन मिलते हुए हाला कि ये मैच देखिए कि इतना मौलवान है कि इतना महद और पुर्ण है क्रूशल मैच है क्योंकि ये कौलिफायर राउंड है इस मैच में जो जीतेगा वो टॉक थ्री में प्रवेश करेगा और उसे के साथ स गें टपा खाने के बाद अंदर की तरफ भी आई थोड़ी सी नीची रही और उसे खेलने की कोशिश में चुग गए जी हाँ इसमें तब हवा में खेला है और लंगाउन के दिशा में एक आसान सा कैच सुनी लिबान कर कहा कैच छोड़ने वाले थे और इसे के साथ ये पहला चटका लगता हुआ दाउद के रूप में अम्रू स्पोर्स यश्वन देव सासवने को हला कि चार रन के साथ यहाँ पर आगास किया है जीतने के लिए बारा रन चार रन स्कोर काड़ पर लग चुके है दो गेंदो तीन गेंदे अब तक कर डाली जा चुकी है हला कि बाई के रूप में पहला चुका आया था उसके बाद एक बिंदी गेंद देखने को मिली परेश के जरिये से और उसके बाद एक मौलेवान विगेट उन्होंने चटका आया है इस बीच नए बल्लेवास विकरम थड़े स्ट्राइकिंग एंड पर नव गेंदे बची है और जीतने के लिए आठ रनों की जरूरत पहला जो चुका आया था वो कितना कीमती है ये तो आने वाला समय बताएगा मगर ये बहुत ही कीमती होगा इसमें कोई शक नहीं है कोई दोराई नहीं है प्रशांद फिर से एक बार राइट आम ओवर दे विकेट जी हाँ इस पर दबाए क्रोस दे लाइन केलने की कोशिश कर रहे थे विकरम थड़े मगर गेन ने बल्ले का अंदरू नहीं हिस्सा लिया और गेन शॉर्ट स्क्वेर लेग में ट्रावल कर रही थी मगर वहाँ पे जब तक फिल्ड होती तब तक दोनों भी बल्ले बाजों ने अपने छोर बदले एक रनासानी के साथ यहाँ पे मुकमल कर लिया है और रनो की संख्या को मुँचा दिया है पांच पर मात्र दो ओवर का यह मुकाबला कॉलिफायर रावनी जी हाँ खंबा उखाड दिया है दर्शन वाकडे मैदान से बाहर आर एक बड़ा जटका अम्बरू स्पोर्स सासोने को लगता हुआ देखिए इसलिए यहां पे यह मैश दो ओवर का खेला गया आप बोल रहे थे तीन ओवर का खेलने के लिए और अब अगर तीन ओवर का खेले होते तो क्या होता अब यहां पे गेन नजर नहीं आ रही है शायद ऐसा मुझे प्रतीत होता हुआ क्योंकि मुझे तो यहां से गेन नहीं नजर आ रही है बल्ले बाजों को शायद नजर आती हुई मगर यहां पे ताबड तोड दो बल्ले बाज मैदान से बाहर जा चुके है इस बीच नए बल्ले बाज आया है आदित्या की जम पांच गेंदे डाली जा चुकी है पांच रन स्कोर कार्ड पर लग चुके है क्या कमाल की गेंदवाजी परेश हाला कि परेश ने मातर एक ही रन खर्च किया है बाई के रूप में चार रन मिले कुर्विला के पांच रन स्कोर कार्ड पर लग चुके है जीदने के लिए बारा रनों की जरूरत मैच जारी है स्रीगनेश साणमाला बनाम अमरू स्पोर्स सासव ने इन दोनों टेमों को बीच कॉलिफायर राउंड इस मरतबा डांसिन डाउन दे विकेट आगे आकर उस गेंद को खेला है डीप कवर के लिशा में गेंद गोली की रप्तार से दन दन आती हुई दो खिलाडियों के बीच में जो बड़ा ग्याप था जो बड़ा बड़ी दरार थी वहां से वही गेंद फरार मिलेंगे रण यहां पे चार तो अब बेड़ा होगा पार पहले और की समापती हो चुकी है नौरन स्कोरकार पर लग चुके है अब च्छे गेंदों में मातर तीन रनों की जरूरत अमरू स्पोर्स यश्वन देऊ सासोने को जीतने के लिए अमरू स्पोर्स सासोने अमरू दादा इनके नाम से यहां पे यह टीम खेल रही है एक क्रिकेट के बहुत ही जबर्दस चाहने वाले उसे के साथ साथ समाच के अपरती बहुत ही प्यार रखने वाले अमरू दादा के नाम से चे गिंदे और तीन रनों की जरूरत स्ट्राइकिंग इन पर विक्रम नौ स्ट्राइकिंग इन पर बले बाज़े आदित्या घिजम जबकि गिंदबाजी के मार्क पर पवन कॉंडा जी क्या यहां पे तीन रन सेव करेंगे अब यहां पर सही माईनों में इम्तिहान होगा पवन कॉंडा जी का नाम अक्सर लिया जाता है अच्छे गिंदबाज के रूप में यह देखिए क्यों लिया जाता है फिर से एक बार यहां पे बताते हुए यह जिद नहीं चोड़ेंगे यह बहुती जिद्धी खिलाडी है और इस मैच को भी हम जीज सकते हैं अंतिम शणों तक लड़ने की ख्रमत हम में हैं यह बताते हुए यह गिंदबाज पहली गिंद बिंदी करते हुए विकरम थड़े को पांच गेंदे तीन रनों की जरुरत यह लिजिए फिर से एक बार दूसरी गेंद सीधी ठिकाने पे परफेक्ट यॉरकर खंबा उखाड़ दिया है पवन कुंड़ाजी ओन दो फाया आग की तरह बरसते हुए लाजवाब गिंद बा है दिल्चस मुकाबला दिलों की धड़कने तेज हो रही है धक धक यहाँ पे करते हुए सभी के दिल अब यहाँ पे कलेजा मू को आता हुआ दिमाग को सुन न कर देने वाला यह मैच चार गेंदे तीन रन चार गेंदे और तीन रनों की जरूरत जीहाँ आप सेलिब्रेशन कर सकते हैं मगर बॉल डेड होने के बाद जीहाँ इस में तब धर्मेंदर वर्तक के बल्ले से बहुती बढ़िया स्ट्रोक यहाँ पे देखने को मिला है कि आपको धूंडा है दूसरे रन के लिए जी तोड मेहनत करते हुए वाव वाव वेरी वेर लन देखिए जी जान लगा दी इस के लाड़ी ने दूसरे रन के लिए और ये दो रन कितने कीमती है ये आप सभी समझ सकते है क्योंकि अब तीन गेंदे बची है और जीतने के लिए मात्र एक रनों की जरूरत ये स्ट्रोक एक स्ट्रोक पूरे जच का पदड़ा भारी कर गया है क्योंकि पहली तीन पहली दो गेंदे बिंदी आई थी पवन कॉंडा जी फिर से एक बार ओहो इस मतबाद शायद लाइन से भटके और मिलें यहां पे फटके और यह मैच जीत लिया है अम्रू स्पोर्ट्स सासवने टीम ने बहुत- मुबारक और सेमी फाइनल और फाइनल के लिए डेर सारी शुब कामना है हुआ कर ओड्स जैं कर दो झाल झाल